हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल learning cafe में। आप सभी का Bihar SI PT का एग्जाम होना अभी बाकी है, अगले महीने में एग्जाम होगा, डेट भी आ गया है। आप सभी लोग अच्छे से तैयारी भी कर रहे होंगे। Edu Teria Bihar Daroga का ये जो बुक है इसमें टोटल पंद्रह Practice Set है। वन बाय वन करके पंद्रह Practice Set का टेस्ट चलाया जाएगा। प्रत्येक Practice Set में आपको हंड्रेड क्वेश्चन देखने को मिलेगा। आज दूसरा सेट को शुरू करेंगे। पिछले वाले वीडियो में सेट वन हमने कंप्लीट कर लिया है। अगर आप वो वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है या ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख लीजिएगा। तो चलिए दूसरा सेट को शुरू कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, अंतर्राज्यीय परिषद का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, प्रधानमंत्री। आपको दो से तीन सेकंड का टाइम मिलेगा माइंड में सही उत्तर सोचने का। दूसरा क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में कौन सा संविधान के मूल अधिकारों का अंश नहीं है? उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की सहभागिता। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में संघीय मंत्रिपरिषद के सदस्यों की कुल संख्या किससे अधिक नहीं हो सकती है? लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या का पंद्रह प्रतिशत। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा, लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या का पंद्रह प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विभाग गृह मंत्रालय के अधीन नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा विभाग गृह मंत्रालय के अधीन नहीं है? विधि कार्य। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा, विधि कार्य। गृह मंत्रालय के अंतर्गत आने वाले महत्वपूर्ण विभाग जो है वो है अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा विभाग, राजभाषा विभाग, राज्य विभाग, सीमा प्रबंधन विभाग, जम्मू एवं कश्मीर कार्य विभाग। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में यह वर्णित है कि भारत के राष्ट्रपति अपने पद की शक्तियों के प्रयोग के लिए भारत के किसी भी न्यायालय के प्रति जवाबदेह नहीं होंगे? अनुच्छेद तीन सौ इकसठ। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा, अनुच्छेद तीन सौ इकसठ। अनुच्छेद तीन सौ इकसठ के तहत भारत के राष्ट्रपति अपने पद की शक्तियों के प्रयोग के लिए भारत के किसी भी न्यायालय के प्रति जवाबदेह नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संविधान संशोधन के तहत मतदान के लिए आयु सीमा को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया? इकसठवां संविधान संशोधन। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा, इकसठवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिन प्रश्नों का उत्तर सदस्य तुरंत सदन में चाहता है उसे खाली स्थान कहा जाता है। जिन प्रश्नों का उत्तर सदस्य तुरंत सदन में चाहता है उसे क्या कहा जाता है? तारांकित प्रश्न। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, तारांकित प्रश्न कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, लोकसभा में कितनी सीटें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के प्रतिनिधियों के लिए आरक्षित हैं?
131। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, 131। लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए सीट, सीटों की संख्या 84 है और अनुसूचित जनजाति के लिए सीटों की संख्या जो 47 है निर्धारित की गई है, तो कुल सीटों की संख्या 131। नेक्स्ट क्वेश्चन, विधानसभा में धन विधेयक किसकी पूर्व अनुमति से पेश किया जाता है? विधानसभा में धन विधेयक किसकी पूर्व अनुमति से पेश किया जाता है? राज्यपाल। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, राज्यपाल। दसवां क्वेश्चन देखिए, उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? 35 वर्ष। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, 35 वर्ष। ग्यारहवां क्वेश्चन, मदन मोहन पुंछी आयोग किसके अध्ययन के लिए गठन किया गया था? मदन मोहन पुंछी आयोग किसके अध्ययन के लिए गठन किया गया था? केंद्र राज्य संबंध। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा, केंद्र राज्य संबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित महासागरीय धाराओं में से कौन सी एक शीत महासागर धारा नहीं है? कुरोशियो धारा। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा, कुरोशियो धारा। ये कुरोशियो धारा जो है प्रशांत महासागर की गर्म जल धारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रह्मपुत्र और सिंधु नदियां पूर्ववर्ती नदियां हैं। एक पूर्ववर्ती जल निकास अपवाह की सही परिभाषा निम्नलिखित में से कौन सी हो सकती है? ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, जो हिमालय श्रेणी के अस्तित्व में आने से ही विद्यमान था। शीतोष्ण कटिबंध क्षेत्र की वनस्पति को किस नाम से जाना जाता है? मेसोफाइट। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा, मेसोफाइट। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन स्थलरुद्ध देश नहीं है? निम्न में से कौन स्थलरुद्ध देश नहीं है? कोलंबिया। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा, कोलंबिया। अगला क्वेश्चन, संपूर्ण भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है? संपूर्ण भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है? ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, 6 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब नदी मैदान में प्रवेश करती है तो यह अवरोध के कारण मुड़कर टेढ़ी मेढ़ी बहने लगती है, जो कहलाता है। जब नदी मैदान में प्रवेश करती है तो यह अवरोध के कारण मुड़कर टेढ़ी मेढ़ी बहने लगती है, वो क्या कहलाता है? विसर्प। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, विसर्प कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? सिक्किम में। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क सिक्किम में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जायद फसल का उदाहरण नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा जायद फसल का उदाहरण नहीं है? पटसन। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा, पटसन जो है ये जायद फसल का उदाहरण नहीं है। अगला क्वेश्चन, ताप विद्युत परियोजनाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है?
कावास, ऑप्शन सी सही होगा। कावास जो है ये गुजरात, गुजरात में है, ये सही है। इसके अलावा जो है ये कोरबा, कोरबा जो है ये उत्तर प्रदेश में नहीं, ये छत्तीसगढ़ में है। राजमुंडम ये तमिलनाडु नहीं, ये आंध्र प्रदेश में है। तलचर, तलचर जो है ये उड़ीसा में है। तो सही सिर्फ ऑप्शन सी होगा, कावास गुजरात में है। अगला क्वेश्चन, चंगथंगी और गंजम किस पशु की प्रमुख नस्लें हैं? बकरी की प्रमुख नस्लें हैं, ऑप्शन सी होगा सही उत्तर, बकरी की। बकरी की प्रमुख नस्लें में से जो है ये एक चंगथंगी, गंजम और इसके अलावा जमुनापारी, सिरोही। अगला क्वेश्चन, अपातनी कहाँ का मुख्य जनजातीय समूह है? अपातनी कहाँ का मुख्य जनजातीय समूह है? अरुणाचल प्रदेश, ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह तापमान जिसका पाठ्यांक फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों पैमाने पर समान होता है। Minus forty degree cell minus forty degree, option C सही होगा, माइनस फोर्टी डिग्री। अगला क्वेश्चन, लंबी दूरी के बेतार संचार के लिए किस तरंग का प्रयोग किया जाता है? लंबी दूरी के बेतार संचार के लिए किस तरंग का प्रयोग किया जाता है? रेडियो तरंग, ऑप्शन ए सही उत्तर होगा, रेडियो तरंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वस्तु का आवर्धित और आभासी प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? अवतल दर्पण का, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, अवतल दर्पण। अगला क्वेश्चन, अल्फा बीटा तथा गामा की वेदन शक्ति का आरोही क्रम निम्नलिखित में से कौन है? Option A alpha beta gamma, option A right answer होगा, अल्फा बीटा गामा। अगला क्वेश्चन देखिए, दृश्य स्पेक्ट्रम का तरंगदैर्ध्य कितना होता है? दृश्य स्पेक्ट्रम का तरंगदैर्ध्य कितना होता है? ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, 3900 एंगस्ट्रॉम से 7800 एंगस्ट्रॉम। अगला क्वेश्चन, लैंप की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर उठता है? लैंप की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर उठता है? कोशिकीय घटना के कारण, ऑप्शन डी सही उत्तर होगा, कोशिकीय घटना के कारण। अगला क्वेश्चन देखिए, पेंडुलम को चंद्रमा पर ले जाने पर उसकी समयावधि पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो बढ़ेगी, ऑप्शन ए सही उत्तर होगा, बढ़ेगी। तीसवां क्वेश्चन देखिए, यदि तांबे के तार को दो गुना बढ़ा दिया जाए तो उसके प्रतिरोध क्या प्रभाव पड़ेगा? यदि तांबे के तार को दो गुना बढ़ा दिया जाए तो उसके प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो प्रतिरोध चार गुना हो जाएगा, ऑप्शन सी सही उत्तर होगा, चार गुना।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी भौतिक राशि की इकाई वही है जो प्रतिबल का इकाई है? निम्न में से कौन सी भौतिक राशि का इकाई वही है? निम्न में से कौन सी भौतिक राशि की इकाई वही है जो प्रतिबल का है? दाब होगा, ऑप्शन डी सही उत्तर होगा इसका, दाब। दाब का जो है भौतिक इकाई न्यूटन पर मीटर स्क्वायर और प्रतिबल का भी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है। अगला क्वेश्चन, किसी तत्व के परमाणु का परमाणु क्रमांक सत्रह है और द्रव्यमान छत्तीस है तो उसके न्यूक्लियस में न्यूट्रॉनों की संख्या है उन्नीस होगा, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा उन्नीस। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कण बच जाता है जब हाइड्रोजन परमाणु अपने इलेक्ट्रॉन को खो देता है? एक प्रोटॉन, ऑप्शन सी सही उत्तर होगा, एक प्रोटॉन बच। अगला क्वेश्चन, मुद्रणालय में प्रयुक्त टाइप धातु किसके एलय है? मुद्रणालय में प्रयुक्त टाइप धातु किसके एलय है? सीसा एंटीमनी, ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, सीसा एंटीमनी। अगला क्वेश्चन देखिए, सीमेंट सामान्यतः किसका मिश्रण होता है? सीमेंट जो होता है वो किसका मिश्रण होता है? कैल्शियम सिलिकेट और कैल्शियम एल्यूमिनेट, ऑप्शन ए सही उत्तर होगा, कैल्शियम सिलिकेट और कैल्शियम एल्यूमिनेट। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक में विशिष्ट ऊष्मा का मान सर्वाधिक होता है? जल में, ऑप्शन डी सही उत्तर होगा, जल में विशिष्ट ऊष्मा का मान सबसे अधिक होता है। अगला क्वेश्चन, एल्कोहल एवं जल के मिश्रण से जल को अलग किया जा सकता है? आसवन द्वारा, आसवन विधि द्वारा, ऑप्शन ए सही उत्तर होगा, आसवन विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुक्रोज के जल अपघटन से बनता है। सुक्रोज के जल अपघटन से बनता है ग्लूकोज और फ्रुक्टोज, ऑप्शन बी होगा ग्लूकोज और फ्रुक्टोज। अगला क्वेश्चन देखिए, पेट्रोलियम से लगी आग के लिए किस प्रकार के अग्निशामक का प्रयोग किया जाता है? फोम प्रकार, ऑप्शन ए सही उत्तर होगा, फोम प्रकार के। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, निम्नलिखित का मिलान करें। कॉपर सल्फेट, कॉपर सल्फेट जो है ये फंगसनाशी है, कॉपर सल्फेट का तीन हो जाएगा, फंगसनाशी। पेनिसिलिन, पेनिसिलिन जो है ये प्रतिजैविक है। यूरिया, यूरिया जो है ये उर्वरक है। मेलेथायान, मेलेथायान जो है ये कीटनाशक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के जीभ के किस क्षेत्र तक कड़वाहट की संवेदना सीमित रहती है? मनुष्य के जीभ के किस क्षेत्र तक कड़वाहट की संवेदना सीमित रहती है? पिछला भाग, ऑप्शन डी सही उत्तर होगा, पिछला भाग तक। अगला क्वेश्चन देखिए, यूरिया किसमें संश्लेषित होता है? यूरिया जो है ये किसमें संश्लेषित होता है? यकृत में, ऑप्शन सी सही होगा, यकृत में संश्लेषित होता है। अगला क्वेश्चन, उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता। उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता। विटामिन सी, ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। विटामिन सी का प्रमुख स्रोत नींबू वंश का फल, टमाटर, सब्जियां तथा अन्य फल है। इसकी कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। दूध से दही स्कंदित करने वाला एंजाइम है। दूध से दही स्कंदित करने वाला एंजाइम है रेनिन, ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, रेनिन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में किसका हृदय शिरायुक्त होता है? निम्नलिखित में किसका हृदय शिरायुक्त होता है? मत्स्य का, ऑप्शन सी सही उत्तर होगा, मत्स्य का। अगला क्वेश्चन, किस प्रक्रिया द्वारा श्वसन के दौरान गैसें रुधिर में प्रवेश करती है और फिर उसे छोड़ती है? विसरण, ऑप्शन सी सही उत्तर होगा, विसरण। अगला क्वेश्चन, गुणसूत्र किससे बनते हैं? गुणसूत्र जो है वो किससे बनते हैं? तो गुणसूत्र की संरचना दो विशेष पदार्थों से होती है, एक डीएनए और दूसरा जो होता है वो हिस्टोन नामक प्रोटीन। तो ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंजली झील किस राज्य में स्थित है? कंजली झील किस राज्य में स्थित है? पंजाब में। अगला क्वेश्चन, जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम कब बना? जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम कब बना? 1974 ईस्वी में। ऑप्शन डी होगा सही उत्तर, 1974 ईस्वी में। द्वितीयक उपभोक्ता होता है, द्वितीयक उपभोक्ता होता है मांसाहारी, ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। प्राथमिक उपभोक्ता जो होता है वो शाकाहारी, शाकाहारी प्राथमिक उपभोक्ता, मांसाहारी जो होता है वो द्वितीयक उपभोक्ता और तृतीयक उपभोक्ता जो होता है वो सर्वाहारी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन आर्द्र भूमि क्षेत्र है? निम्नलिखित में कौन आर्द्र भूमि क्षेत्र है? चिल्का झील भी होगा, केवलादेव उद्यान, भीतरकनिका उद्यान, ऊपरी गंगा। तो ऑप्शन डी सही उत्तर होगा इसका, ऑप्शन डी।
वन संरक्षण अधिनियम को किस वर्ष पारित किया गया? वन संरक्षण अधिनियम को 1980 में पारित किया गया तथा इसे 1988 में संशोधित किया गया। तो ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, 1980 में पारित किया गया। अगला क्वेश्चन, निष्कृष्ट मुद्रा अच्छी मुद्रा को संचालन से बाहर कर देती है, इसका संबंध है। निष्कृष्ट मुद्रा जो है मुद्रा अच्छी मुद्रा को संचालन से बाहर कर देती है, इसका संबंध है ग्रेशम का नियम। ऑप्शन सी होगा ग्रेशम का नियम से। हृदय योजना के अंतर्गत बिहार के किस एकमात्र शहर का चयन किया गया? गया का। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा गया। नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई? नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी को सीवरमन समिति के सिफारिश पर छठी पंचवर्षीय योजना, छठी पंचवर्षीय योजना का जो कार्यकाल है 1980 से 85 के दौरान जो है की गई। यह नाबार्ड जो है ये कृषि एवं ग्रामीण विकास हेतु ऋण उपलब्ध कराने वाली शीर्ष संस्था है। तो ऑप्शन बी होगा छठी। अगला क्वेश्चन, आईपीसी किस स्टॉक एक्सचेंज का शेयर मूल्य सूचकांक है? मैक्सिको का। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा मैक्सिको। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन सा कर अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है? बिक्री कर और ये सेवा कर। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा बिक्री कर और सेवा कर। निम्न में से कौन स्वराज दल के नेता नहीं थे? निम्न में से कौन स्वराज दल के नेता नहीं थे? तो ऑप्शन सी होगा सी राजगोपालाचारी। सी राजगोपालाचारी स्वराज दल के नेता नहीं थे। मोतीलाल नेहरू तथा चितरंजन दास ने मिलकर 1923 ईस्वी में 1923 ईस्वी में स्वराज पार्टी की स्थापना की, जिसमें विठुल भाई पटेल एवं श्रीनिवास अयंगर भी शामिल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसके प्रयास से बंबई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी? डी के कर्वे के प्रयास से। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, समाज सुधारक डी के कर्वे के प्रयास से बंबई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करें। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करें। तो ये संथाल विद्रोह जो है ये 1856 में हुआ था, सिपाही विद्रोह अठारह सौ सत्तावन में हुआ था, नील विद्रोह 1860 में हुआ था और ये दक्कन विद्रोह जो है ये 1875 में हुआ था। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन डी 1856, फिर सत्तावन, फिर 60, 1875। नेक्स्ट क्वेश्चन, औरंगजेब की 1707 में मृत्यु के बाद मुगल सत्ता किसने संभाली थी? बहादुर शाह प्रथम ने। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा, बहादुर शाह प्रथम।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक खुली प्रतियोगितात्मक परीक्षा के माध्यम से इंडियन सिविल सर्विस में भारतीयों के लिए प्रवेश को निम्नलिखित में से किसने संभव बनाया? लॉर्ड डलहौजी ने। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा, लॉर्ड डलहौजी। बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा है? बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा है? चन्हुदरो। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। बिना दुर्ग का एकमात्र सिंधु नगर चन्हुदरो था, जो कि यह पाकिस्तान में। इसका उत्खनन 1931 में गोपाल मजूमदार के नेतृत्व में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी रचना राजशेखर की नहीं है? निम्न में से कौन सी रचना राजशेखर की नहीं है? तो राजशेखर की जो प्रमुख रचना है कर्पूर मंजरी, हरविलास, बाला रामायण और काव्य मीमांसा। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं, मतलब जो ऑप्शन में दिया गया है ये राजशेखर की रचना है। अगला क्वेश्चन, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस वर्ष की गई? रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ संतानवे ईस्वी में वेलूर में किया गया था। इसकी स्थापना विवेकानंद ने की थी। तो अठारह सौ संतानवे में ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुंग वंश की राजधानी कहाँ थी? विदिशा। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। शुंग वंश की राजधानी जो है विदिशा थी। अगला क्वेश्चन देखिए, गांधी जी ने किस अधिवेशन में कहा था गांधी मर सकता है परंतु गांधीवाद नहीं? कराची के अधिवेशन में। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की थी। इसी अधिवेशन में गांधी जी ने कहा था कि गांधी मर सकता है परंतु गांधीवाद नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना किस वर्ष की गई थी? अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना 1936 में लखनऊ में सहजानंद सरस्वती द्वारा की गई थी। 1936 में। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा, 1936 में। अगला क्वेश्चन, निम्न प्रश्नों का सही मिलान करें। निम्न प्रश्नों का सही मिलान करें। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन जो है ये ईस्ट इंडिया एसोसिएशन 1866, मद्रास महाजन सभा, मद्रास महाजन सभा जो है ये अठारह सौ चौरासी होगा। उत्तर प्रदेश किसान सभा, उत्तर प्रदेश किसान सभा जो है ये 1918, इंडियन सोसाइटी 1872। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखिए, अकबर ने किसे कवि प्रिय की उपाधि दी थी? अकबर ने किसे कवि प्रिय की उपाधि दी थी? तो अकबर ने बीरबल को कवि प्रिय की एवं राजा की उपाधि दी थी। बीरबल का वास्तविक वास्तविक नाम महेश दास था। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, बीरबल। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2020 में जारी हरित पथ मोबाइल ऐप का उद्देश्य है।
ऑप्शन बी होगा राष्ट्रीय राजमार्गों के किनारे वृक्षारोपण। अगला क्वेश्चन, भारत के किस राज्य ने हाल ही में मुख्यमंत्री और स्वरोजगार योजना की शुरुआत की? भारत के किस राज्य ने हाल ही में मुख्यमंत्री सौर स्वर स्वरोजगार योजना की शुरुआत की? झारखंड ने। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा झारखंड। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र के प्रतिष्ठित सासाकावा पुरस्कार 2019 किसे दिया गया है? पीके मिश्रा को। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा पीके मिश्रा। अगला क्वेश्चन, भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास जे I M E X 2020 संपन्न हुआ? भारत और जापान। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा भारत और जापान। कोविड 19 को महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य कौन सा है? कोविड 19 को महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य कौन सा है? हरियाणा। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा हरियाणा। दोस्तों आपको ये बुक और पीडीएफ के बारे में नहीं सोचना है, पूरे बुक का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप वहां से ये पूरे बुक का जो है पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन, किस राज्य के डल्ले खुरसानी मिर्च को हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया? किस राज्य के डल्ले खुरसानी मिर्च को हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया? सिक्किम। ऑप्शन सी होगा सिक्किम। नेक्स्ट क्वेश्चन, बॉलीवुड की प्रसिद्ध किस कॉस्ट्यूम डिजाइनर का अक्टूबर 2020 में निधन हो गया? भानु अथैया। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा भानु अथैया। हाल ही में किसे 2020 का wild life photographer of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? हाल ही में किसे 2020 का wild life photographer of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऐश्वर्या श्रीधर। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा ऐश्वर्या श्रीधर को। अगला क्वेश्चन, निम्न भारतीय राज्यों में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला राज्य कौन सा है? निम्न भारतीय राज्यों में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला राज्य जो है वो कौन सा है? मध्य प्रदेश। ऑप्शन ए होगा right answer Madhya Pradesh. Question number 80, Australian Open 2020 के पुरुष एकल विजेता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 के पुरुष एकल विजेता कौन है? नोवाक जोकोविच। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा नोवाक जोकोविच। अगला क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहा सूर्यधार झील किस राज्य में है? हाल ही में चर्चा में रहा सूर्यधार झील किस राज्य में है? उत्तराखंड में। ऑप्शन सी होगा उत्तराखंड में। हाल ही में चर्चा में रहा पन्ना टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? पन्ना टाइगर रिजर्व जो है ये किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में। ऑप्शन बी होगा मध्य प्रदेश।
नेक्स्ट क्वेश्चन, नासा ने चंद्रमा पर पहला सेल्यूलर नेटवर्क स्थापित करने के लिए किस कंपनी को चुना है? नासा ने चंद्रमा पर पहला सेल्यूलर नेटवर्क स्थापित करने के लिए किस कंपनी को चुना है? नोकिया को। ऑप्शन ए होगा नोकिया। अगला क्वेश्चन, 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के अवसर पर भारत ने किस देश के स्वास्थ्य और शिक्षा से जुड़े संगठनों को 41 एम्बुलेंस और 6 स्कूल बसें दान की? नेपाल को। ऑप्शन ए होगा नेपाल। <clears throat> विश्व आर्थिक मंच का 50वां वार्षिक शिखर सम्मेलन 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? विश्व आर्थिक मंच का 50वां वार्षिक शिखर सम्मेलन 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? स्विट्जरलैंड में। ऑप्शन सी ए होगा स्विट्जरलैंड। अगला क्वेश्चन, बिहार विधानसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या है। बिहार विधानसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या 2 है अनुसूचित जनजाति के लिए, और जबकि अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या 38 है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रोपैक्स टर्मिनल और रोपैक्स सेवा का उद्घाटन किस राज्य में किया? गुजरात में। ऑप्शन बी होगा गुजरात। हाल ही में आइवरी कोस्ट के नए प्रधानमंत्री कौन बने? आइवरी कोस्ट के नए प्रधानमंत्री कौन बने? हामिद बकायोको। ऑप्शन बी होगा हामिद बकायोको। विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? 1 जून को। ऑप्शन बी होगा 1 जून। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव पूंजी सूचकांक 2020 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा? सिंगापुर। ऑप्शन सी होगा सिंगापुर। अ प्रोमिस्ड लैंड पुस्तक के लेखक कौन है? अ प्रोमिस्ड लैंड पुस्तक के लेखक कौन है? बराक ओबामा। ऑप्शन बी होगा बराक ओबामा। अगला क्वेश्चन, भारत के 11वें मुख्य सूचना आयुक्त कौन नियुक्त हुए? भारत के 11वें मुख्य सूचना आयुक्त कौन नियुक्त हुए? यशवर्धन सिन्हा। ऑप्शन बी होगा यशवर्धन सिन्हा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्नों में किसका सही मिलान नहीं है? निम्नलिखित प्रश्नों में किसका सही मिलान नहीं है? ऑप्शन डी त्रिपुरा का जो है नजमा हेपतुल्ला, ये जो है गलत है। तो ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी होगा त्रिपुरा का नेजमा हेपतुल्ला, जबकि यह गलत है। क्वेश्चन में पूछे रहा है कि सही मिलान नहीं है, गलत मिलान। त्रिपुरा के राज्यपाल जो है नजमा हेपतुल्ला नहीं है, रमेश वैस है।
अगला क्वेश्चन, विश्व मृदा दिवस 2020 का थीम क्या था? विश्व मृदा दिवस 2020 का थीम क्या था? तो विश्व मृदा दिवस प्रति वर्ष 5 दिसंबर को मनाया जाता है तथा वर्ष 2020 में इसका थीम जो था keep soil alive protect soil biodiversity था। ऑप्शन ए होगा right answer, keep soil alive protect soil biodiversity. अगला क्वेश्चन, पर्यावरण के क्षेत्र में सहयोग हेतु भारत ने किस देश के साथ समझौता किया? भूटान के साथ। ऑप्शन बी होगा भूटान। वाईफाई की सुविधा प्राप्त करने वाला 500वां रेलवे स्टेशन कौन है? मिदनापुर। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा मिदनापुर, जो कि पश्चिम बंगाल में है। अगला क्वेश्चन, भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण कब किया? भारत ने पहला परमाणु परीक्षण कब किया? तो भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण 18 मई 1974 को राजस्थान के पोखरण जैसलमेर में किया था 1974 में। तो इसका राइट आंसर होगा मई 1974, ऑप्शन ए मई 1974 में। भारत ने अपना दूसरा परमाणु परीक्षण जो है मई उन्नीस सौ अंठानवे में ऑपरेशन शक्ति के नाम से पोखरण में किया। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जिनेवा में। ऑप्शन सी होगा जिनेवा। अगला क्वेश्चन, दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों के संघ में कौन सा देश शामिल नहीं है? मालदीव जो है वो शामिल नहीं है, option C Maldives. Radha Mohan cup निम्न में से किस खेल से संबंधित है? Radha Mohan cup, Ezra cup, क्लासिकीय कप, पोलो खेल से संबंधित है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा, पोलो खेल से संबंधित है। दोस्तों आज के वीडियो में सेट टू को मतलब दूसरा सेट को हमने कंप्लीट कर लिया है और पिछले वाले वीडियो में सेट वन कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आप वो वीडियो अभी तक नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है या ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख लीजिएगा। यहाँ पे वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Practice Set तीसरा के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।